हलो एंड वेलकम टू गार्गी क्लासिज आज राजस्तान जोगरापी में अपन बात करने वाले हैं नैचुरल वेजिटेशन एंड फॉरेस्ट अफ राजस्तान की लेंड पे कौन-कौन सी वेजिटेशन नैचुरल-नैचुरल का मतलब यह हो गया कि यहां के क्लाइमिट के अ अविलिबल है मतलब लॉकिटेड है राजस्तान उसके अकोर्डिंग उन सारे फीचर्स को देखते हुए यहां पर कौन सी वेजिटेशन मिलती है और साथ में कितना फॉरेस्ट एरिया है ठीक है वह देखेंगे और एक चीज़ सबसे इंपॉर्टन यह है कि यहां पर जो य पर डिक्लियर की जाती है और प्रिपेर किसके दिवार की जाती है यह फॉरेस्ट सर्वे ओफ इंडिया ओके एफसाई तो इस तरीके से यह बिल्कुल लेटेस्ट डेटा पर बेस्ट है और जैसे ही अगर नेक्स्ट जो डेटा आएगा वह 2021 में आएगा तो तब तक अपने इस डेटा को यूज कर सकते हैं ओके तो लेट्स टार्ट सबसब पहले बात बताएं फॉरेस्ट होते क्या है या फिर नैचुरल वेजिटेशन होती क्या है यह तरीके के बहुत ही इंपोर्टेंट नैचुरल रिसोर्स होते हैं जो की एनवार्मेंट को प्रोटेक्ट करने म बहुत एहम रोल प्ले करते हैं और किसी भी पॉटिकेलर रीजन में अगर बायू वेजिटेशनल रेश्व अपने पास में ज्यादा है जहां पर बायलोजीकली जो वेजिटेशन्स होती है वह वहाँ पर अवैलेबल हो उसका अगर रेश्व ज्यादा है मतलब ज्यादा फ नॉर्मल सी चीज बताऊं अभी जैसे वाटर क्राइसिस ओलो और वर्ल्ड फेस किये जा रहे हैं तो कुछ हो पर क्या है कि वहाँ पर अभी भी अच्छा वाटर टेबल मेंटेंड है उसका रीजन क्या है कि फॉर्स्ट के अनदर ना तो कोई एक्स citasm होता है दूसरा वहाँ पर जो फॉलिएज होता है जोकी डेड़ फॉलिएज है डेड़ फॉलिएज वह जो खराब पत्या है जो जम पॉलेट होता है वह एवपोरेट नहीं हो पाता तो इसको अपने डाइग्राम के बेशेस पर समझ सकते हैं आप देखो यहां पर फॉर एक्जाम्पल यह ट्री है बहुत सारे ट्री इस एक साथ है अब यहां पर अगर पानी आ गया बारिश का नीचे अर्थ सर्फेस पे तो यहां पर ऊपर से तो धरेक्त आएगी निखेक अगर्जाम्पल मेंपोलेट करने में फॉरेस्ट का बहुत इंपोर्टन्ट रोल होता है नेक्स्ट बात करें कि राजस्थान जो है इंडिया का लार्जिस्ट स्टेट है एरिया वाइज कब बना जब 26 स्टेट बना था इंडिया में 36 गर्ड जो की मध्यप्रदेश से अलग होके बनाया गया था 1st November 2000 को तो राजस्थान इंडिया का लार्जिस्ट स्टेट बन गया था ठीक है बनने को दो स्टेट और बने थे जारखंड और उत्राखंड पर 36 गर्ड का अलग होने पर ही राजस्थान एक नंबर पर आया क्योंकि पहले MP एक नंबर पर था ठीक है MP से ही 36 गर्ड निकला तो प्रेजेट सिच्टुेशन की बात करें तो राजस्थान की टोटल लेंड एरिया पर फॉरेस्ट कवर की बात करें तो वो है 16,630 स्क्वेर किलोमेटर जो की टोटल एरिया का 4.86 आल्मोस्ट 4.86 परसेंट परता है जबकि रेकमेंडेशन क्या है रेकमेंडेशन आपन रिप 80% लेंडेज पर कम से कम फॉरेस्ट होना ही चाहिए तो उससे अगर अपन कंपेर करें तो बहुत ही कम है ये फॉरेस्ट कवर नैस्ट अगर फैक्ट की बात करें तो वह है कि किसी भी पर्टिकुलर एरिया में फॉरेस्ट का जो डवलपमेंट है उसको इपना रखने लिए स्टेट्स बहुत ही जदा एक क्लामेट केंडिय है राजस्थान की अब क्लामेट केंडिशन ourselves और यहाँ पर अपने liberthese कंडिशन क्या हो जता है विजिक्टेशन ग्रोंत कम होता है तो अपने ही सदोझ केंडियेख क्लामेट को ज्यादा स्टैप और ज्यादा रहना पडcken है ठीक है और अपने यहां राजस्थान में विजिटेशन किस पे रिपेंड करती है जैसे मैंने पहले बता दिया क्लाइमेट पर क्लाइमेटिक फैक्टर कौन-कौन से है रेंफोल टेंपरेचर एल्टिट्यूड हाइट कितनी है और कौन से रीजन में लोकेटेड है और अरावली की लोकेशन का मेटर करता है कि अरावली पैरेलल है इसलिए साउथ वेस्ट मौन्शून जो अरेबियन ब्रांच आती है वो पैरेलल ही निकल जाती है पस थोड़ा कि माउन्ट अबु में बारिश करती है और बेंगॉल की जो ब्रांच आती है वह क्या करती है वो थोड़ी ब्रेल फोल करते है वहयों भी साउथ और साउथ लाम क काम करती है इसलिए बे ओफ बेंगोल की जो ब्रांच है वो जा नहीं पाती है ओके अपने यहां पर जो फॉरेस्ट मिलते हैं वो किस टाइप के होते हैं ड्राइटीक होते हैं ड्राइट ट्रॉपिकल धोंक होते हैं mix deciduous होते हैं dry forest होते हैं सब tropical evergreen forest भी अपने यहां मिलते हैं evergreen forest अपने उकहां मिलेंगे जहां पर rainfall बहुत अच्छे से होता रहता है Mount Abu वाले region में सिरोही वाले region में ओके अब अपन बात करते हैं next next यह है कि यहां पर availability of vegetation है वो depend किस पर कर रही है वो depend करती है कि यहां पर कैसी तो temperature की condition है soil, climate, biological factors इन पर depend करती है अब biological factors के अपन बात करें तो burrowing अगर कोई animal है जैसे खरगोस है, rabbit है, rats है तो यह क्या करते हैं यह भी क्या करते हैं अपने bill बनाते हैं तो bill बनाते हैं तो क्या होता है वो मिट्टी की जो composition हो उसको भी effect करते हैं और मिट्टी को disintegrate कर देते हैं और cattle grazing जैसे मान लो बहुत बड़ा grass land field है ठीक है अब वहाँ पर grass field के ओपर जाके अगर grazing कर आओगे तो वहाँ पर क्या होगा यह dead हो जाएगी और फिर यहां के मिट्टी जो होगी उसका erosion आराम से air और water से easily हो सकता है तो उससे भी क्या हो जाता है land degradation हो जाता है विजिटेशन पर ultimately effect जाता है अगर पर capita पर capita मतलब population के हिसाब चकर देखें तो एक आदमी पे इंडिया में राजस्थान में forest area जो है वो है 0.036 hectare कितना है 0.036 hectare है फिर बात करें कि policy और department राजस्थान government कौन-कौन से step लेती है और क्या राजस्थान government की policy है कौन से year में वो policy आई थी अगर उनकी बात की जाए तो 1949-50 मतलब independence के just बाद में state government ने forest department established किया था इसका मतलब यह था अपन समझ सकते हैं कि forest को vegetation को पहले से अपने यहां पर importance दी गई है ठीक है जैसे आपने देखा होगा चिपको आंदुलन का आपने भी effect था यहां पे जो मुझे जहां तक याद है राव अभैसिंग करके उन्होंने पेड़ कटवाने की कोशिश की थी तो इधर सब लोगोंने खेज़ी के पेड़ों के लिए उसके चिपक गए थ मतलब यह है कि अपने यहां पर क्लाइमेटी कंडिशन बिल्कुल हार्श होने की वज़े से पहले से ही बहुत प्रीवेसली मतलब अपने हिस्ट्री में भी अपने वेजिटेशन की बहुत importance रखी है उनकी पूजा की है forest की और उस टाइम पे जब 1949 50 में forest department of राजस्तान स्ट forest cover था और आज कितना हो चुका है four point eight six percent जो कि बहुत कम हो गया इसका मतलब बहुत ही जबर्दस तरीके से exploitation हो रहा है forest का राष्ट्री फॉरस्ट पॉलिसी जो आई थी national forest policy of 1952 इसका stress कि सीजबे था कि अपने को टार्गेट रखना है 33 परसंट जो अपने इस इनीशल स्लाइड में देखा था कि टार्गेट तो 33 परसंट नेशनल लेवल पे तो नेशनल लेवल पे है वही अपने को फॉलो करना हो स्टेट लवल पे जबकि अपने यहां पे अवेलेबल फॉरेस्ट कवर कितना है 4.86 परसंट विच इस वेरी फार लेस देन देट टार्गेट इड ठीक है जितना टार्गेट हो से बहुत कम है राजस्थान फॉरेस्ट पॉलिसी 2010 में जो आई थी उसका टार्गेट यह था क कि अपना फॉरेस्ट एरिया कम से कम दस परसेंट तक तो अपन पहुंचाए फॉरेस्ट एडिया और फॉरेस्ट कवर दोनों में बहुत डिफ्रेंस है फॉरेस्ट कवर का मतलब हो गया पर्टिकलर रीजन के अंदर कितनी प्लांट्स हैं कितने श्रब्स हैं कितने स्क्रब और बीच में चोटींटी जाडिया है, उनको है, तो इसको मिला कराए पूरा रिज़न जो हो जाएगा, वो तो हो जाएगा soil. लाजस्थान में कम ही है बहुत कम है 33% के कम है 4.86 is not good enough अब बात करते हैं कुछ important terms की वो अगर अपन समझेंगे तो आगे यह repeatedly आएंगी तो वो चीज़ा अपन देख लेते हैं first term है forest cover forest cover का मतलब क्या होता है forest cover का मतलब होता है वो लेंड जिस पे more than one hectare area एक्टर नहीं है hectare एक्टेर एक्टेर एरिया और उसमें canopy density more than 10% हो मानलो यह 100 km2 का area है ठीक है उस 100 km2 एक ओपर 10 km2 एक तो canopy canopy का मतलब क्या हो गया canopy का मतलब यह देखो नीचे आप यहां पर देख पा रहे हो कि कि plants जितने भी हैं पोदे जितने भी हैं उनकी branches के cover और उनकी folies मतलब उनकी पत्तियों के द्वारा जो crown बनाया जा रहा है पेड का वो कितने area को cover कर रहे हैं मानलो यह plant है तो यह जितने area को यहां पे forest basically कौन से होता है जिनका government के पास record maintain होता है उसको forest area और recording forest area बोलते हैं तो यहां पर यह चीज़ क्लियर हो गई होगी कि forest cover क्या होता है for recorded forest जिसको forest area भी बोलते हैं यह क्या होता है और canopy density क्या होती है ओके अब चलते हैं next way अब जो latest report जो आई है राजस्थान state of forest report 2019 basically यह पार्ट ही होती है Indian state of forest report का ओके तो उस case में एक सेकंड तो इस तरीके से अपन जो इंडिया की जो इंडियन state of forest आई-एस इंडियन state of forest report है उसी का पार्ट होती है राजस्थान state of forest report ठीक है अब इसके बारे में अपन थोड़ा basic detail गीन करते हैं यह basically Indian state of forest report 2019 का party है और यह declare हुआ यह था कब recently जो 2019 की जो latest report है वो आय थी 30 December 2019 को यह declare की गई थी ministry of environment forest and climate change इंडिया की द्वारा और यह develop की जाती forest survey of इंडिया की द्वारा this report started यह first time report कब आय थी 1987 में और अब तक यह 16th edition है 2019 वाला कौन सा है 16th edition है इसका और यह जो report है इसकी सबसे important खाश्यत क्या है कि resource set जो इश्रों का send किया हुआ remote sensing satellite है उसके दुआरा जो data gain किया गया है उसका भी इसमें use हुआ है resource set टू उसका भी data use हुआ जो remote sensing satellite है और remote sensing satellite कौन से होते हैं जो distance से एक particular distance से earth surface पर क्या क्या activities हो रही है कौन कौन से जिगया पर forest है कहां पर agricultural activity हो रही है कहां पर mining हो रही है उन चीजों का observe करना और साथ में security perspective भी यह काम करते हैं ओके अब चलते हैं अपन इस report की थोड़ी ओर detail gain करने के लिए 2019 की अगर report की बात करें तो राजस्थान में 2017 के comparison में 57.51 square kilometer area का forest cover increase हुआ है तो 2019 में सबसे important fact 57.51 square kilometer area increase हुआ है और अगर अगर आपन देखें कि यहाँ पर किस किस तरीके से अपन forest का division कर सकते हैं उनकी density के according तो यहाँ पे देख सकते हो एक तो है VDF VDF stands for very dense forest MDF stands for medium dense forest और OF मतलब open forest अब यहाँ पे देखें आपके सामने यह pie chart भी है और यहाँ पे यह table भी है अब detail में अपन यहाँ पे देख सकते हैं कि very dense forest है उसका area कितना है 77.81 square kilometer जो की total geographical area कितना है 0.02% only यह area कौन सा आ रहा है यह वाला region है Mount Abu यह region जहाँ पर बहुत ही ज्यादा dense अपने को vegetation मिलती है राजस्थान में दूसरा है medium dense vegetation यह है 4341.90 यह है 1.27% third है open forest जो 12,209 square kilometer जो की 3.57% ही है total area का राजस्थान के गाथ ठीक है इस तरीके जो total जो land cover है forest cover है जो आपने initial first slide में डिसकस किया था 16,630 अराउंड ठीक है यहाँ पर 29.51 तो अराउंड 30 अबन कर सकते हैं तो total कितना 4.86 targeted कितना है 33% target है और अगर scrubs की बात करें जाडियों की बात करें जो जिनकी plants की height कम होती है उनकी देखें तो वो area है 4760 square kilometer जो कि total area कितना है 1.39% तो यहाँ पर अगर forest की बात की जाती है तो किवल यह ही आते हैं कौन से very dance, medium dance और open forest ठीक है पाई चार्ट में भी आप देखोगी तो यहां से देख सकते हो आप इसको non forest और यह इस तरीके से decreasing order या increasing order में आप सैट कर सकते हैं easily और decreasing और increasing order में आपको याद रहेगा कि यहां पर राजस्तान में अपने कौन कौन से ज्यादा मिलते हैं अब यहां से आपन सीधा सा कर सकते हैं कि open forest number one number two अपने scrubs आते हैं number three medium for medium density forest number four VDF मतलब very dense forest सबसे कम मिलते हैं अपने राजस्तान में और सबसे ज्यादा एरिया क्या है non forested area यह देखने वाली बात है ओके next अपन बात करें तो total forest cover कितना हो गया जैसे अपने पहले डिसकस के लिए 16,630 square kilometer total tree cover जिसको canopy अपन बोलते हैं वो कितना है 8,112 square kilometer total tree cover का मतलब क्या हो गया कि जैसे forest के अलावा भी तो trees है उनका cover भी तो होता है out of forest area तो वो कितना है 8,112 square kilometer तो total forest area कितना हो गया इन दोनों को add कर दो वो अपना हो गया 24,742 जो कि government record में added है तो totally देखा जाए तो forest area कितना हो गया 7.22% of total area of Rajasthan तो forest cover तो कितना था 4.86% of total area of Rajasthan जबकि forest area कितना आ रहा है 7.22% of total area of Rajasthan तो इस तरीके ज़िए total recorded forest की बात करें तो वो कितना है 32,737 अब total recorded जो forest होता है वो क्या categorization भी होता है तो उस हिसाब से अगर record के हिसाब से देखा जाए ये forest area हो गया physically 7.22% अब record की बात करें तो record के अंदर कितना है 32,737 square kilometer जो की total area का 9.57% अरा around 10% है ठीक है और इस हिसाब स से राजस्तान का इंडिया में नंबर है 15 15th stand repeat कर रहा हूं मैं इस लाइड एक बार क्योंकि डेटा कई बार important पढ़ जाता है forest cover forest cover का मतलब कौन कौन से region में scrubs है या फिर जो भी very dance और अभी previous slide में देखा था very dance medium dance open forest वो कितना है वो तो है 16,630 square kilometer total tree cover की बात करें ठीक है forest cover के अलावा जो forest area है for example ये forest cover है अब इसके अलावा आपने forest area इस पूरे हो consider करता है तो यहां पे scattered trees जो होंगे उनका भी कुछ area cover किया हुआ है तो वो कितना है 8,112 total forest cover forest area कितना हो गया 24,742 तो इस तरीके से forest area तो 7.22 है पर अगर government के record की बात करें तो government ने record कर रखका है 32,737 square kilometer उसके इसाब से total area का 9.57% area है राजस्तान का उस पर क्या है forest government ने consider कर रखा और उसके इसाब से राजस्तान का number area में 15th है अब देख लेते हैं कि जो ये recorded forest है उसको कौन-कौन से type में अपने divide कर सकते हैं और साथ में कौन-कौन सी activities वहाँ पे allowed है और कौन-कौन सी prohibited है और कौन कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-ध है तो अपन अभी बात कर रहे है recorded forest area की ओके जो government ने रख्षा है मतलब जिसको legal status provide है ओके तो legal status based में 3 तरीके के forest area है reserved, protected और Unclassified, reserved forest वो है जहां पर grazing और timber collection और timber cutting is not allowed ये बिलकुल prohibited है, allowed नहीं है, क का total area राजस्तान में देखोगे आप जितना forest area उसका recorded forest area का यहाँ पे आप देखो recorded forest area कितना था 32,737 वो अगर hundred percent consider करें तो उस में से 32,737 में से 12,475 square kilometer जो कि 38.11 मतलब 38.11 जो है वो reserved forest है number two की बात करें protected forest यहाँ पे limited permission है grazing भी allowed है थोड़ी बहुत और थोड़ी बहुत आप wood cutting या wood collection भी कर सकते हो पर इसका मतलब यह नहीं कि आप heavily exploit करो उस particular region को ओके तो इसका area कितना है 18,217 square kilometer जो कि total जो यहाँ पे recorded forest area उसका 55.64 percent है ओके third है unclassified जिसका कोई classification नहीं है यहाँ पर कोई prohibition नहीं है यहाँ पर grazing भी allowed है freely और यहाँ पर wood cutting और timber collection is also allowed और यह कितना है total जो recorded forest area उसका 6.25 percent जो कि 2045 square kilometer area पे located है तो इसमें आपन देख सकते हैं सबसे ज्यादा कौन सा है protected forest number two कौन सा है reserve forest और number three कौन सा unclassified total recorded forest के अंदर protected area नमबर पर एक है नमबर एक पर है फिर reserved फिर unclassified okay I guess you got the point फिर अपन बात करते हैं district wise इस report में क्या-क्या data निकल के आया है तो अगर area wise देखे तो highest area wise forest जो है वो है उदैपुर में 2757 square kilometer फिर अलवर में है जो 1197 square kilometer और फिर प्रताबगड में है जो कि 1038 square kilometer तो उदैपुर अलवर प्रताबगड यह highest area वाले district है अब percentage देखें कि particular एक district है उसके कितने percent पर कितने area के ओपर एक district के कितने area पर अब यह जो area है यह इस पूरे district के area का percentage उस हिसाब से देखा जाए percentage के हिसाब से तो उदैपुर वो ही दुबारा repeat हो रहा है प्रताबगड दूसरे नंबर पर आता और शिरोई तीसरे नंबर पर उदैपुर में 23.51% area जो है उदैपुर के total area का उसमें forest area है प्रताबगड में 23.33% है जो की प्रताबगड के total area का है और शिरोई में forest area है वो total शिरोई के physical area का 17.77% area पे spreaded है फिर बात करते हैं lowest area के इसाब से कि सबसे कम तो सबसे कम forest area आता है चूरू में 82 square km हनुमानगड में 90 square km जोदपुर में 108 square km तो इस तरीके से चूरू हनुमानगड और जोदपुर इसका अपन कपल करके बता सकते हैं कि हां कई बार यह question आ जाता है objective टाइप exam के अंदर कि चूरू हनुमानगड जोदपुर यह specifically या फिर यह पूछ लेता है कि minimum forest area वाला जिलो का या districts का पेर कौन सा है तो उसमें उदापुर सिरोही दे दिया उदापुर जालोर दे दिया टोटल डिस्ट्रिक्ट का जो physical area उसके percentage area के साब से lowest कौन सा है तो जोदपुर में सबसे कम है पकर percent के साब से क्युंग जोदपुर का area भी बहुत है इसलिए थोड़ा सा भी अगर है वहाँ पे तो वह बहुत कम percentage हो जाता है तो 0.47 परसेंट यह है फिर आता है चूरू 00.59 और नागोर नागोर की बात करें तो 0.83% of total physical area अब बात करें 2017 की रिपोर्ट के comparison में कि कौन-कौन से districts के अंदर forest cover जो है वो increase हुआ है तो highest की बात करें तो बाड मेर जैसल मेर और दूंगरपूर इन तीनों के अंदर highest increase हुआ जिसमें बाड मेर नमबर एक नमबर दो जैसल मेर और नमबर तीन दूंगरपूर इसी तरीके से highest loss की बात करें forest cover की तो वो कौन-कौन से districts है 2017 की रिपोर्ट के comparison में अगर 2019 की रिपोर्ट में देखे तो तो वो हैं कुदैपूर प्रताबगर और जालावाड यहाँ पर डेटा इसलिए नहीं रिखा क्योंकि ये increase और decrease के महाँ पर भी forest decrease हुआ प्रताबगर भी top 3 के अंदर था और जालावाड साथ में ओके फिर next अपन देखते हैं यहाँ पर आपके सामने map आ गया आप यहाँ पर आराम से easily देख सकते हो कि कौन-कौन से reason में अपने यहाँ पर राजस्तान में forest ज्यादा densely मिलते हैं तो देखो एक तो south east reason है और एक यह reason हो गया south reason तो south और south east reason में अपने यहाँ पर ज्यादा vegetation है बाकी देख लो एकदम scattered है जिसके अंदर thorny या dog type vegetation अपने को मिलता है ठीक है और उसकी वजह क्या है जैसे जैसे अपन south east से north west की तरफ जाते हैं जैसे जैसे south से north की तरफ जाते हैं rainfall decrease होता है और rainfall अगर decrease हो रहा है और evaporation अगर ज्यादा हो रहा है तो उस परिस्तिते में humidity कह रहेगी कम और humidity अगर कम होगी तो उसी तरीके से vegetation भी कम होता जाता है तो western राजस्तान में rainfall कम evaporation ज्यादा बिल्कुल कम अपने को vegetation दिख रहा है फिर आप देखो दूसरा वाला पार्ट अरावली वाले रीजन की बात करें एक बार में थोड़ा से इसको मिटाऊंगा अरावली वाले रीजन के आप बात कर लो अरावली वाले रीजन से लेफ्ट की तरफ जो भी है वहाँ पे rainfall भी कम evaporation भी ज्यादा है तो उसे वहाँ पर नहीं होगी फिर आप साउध वाले र रीजन के अंदर जो साउथ वेस्ट मॉन्सून आता है अरेबियन सागर वाली ब्रांच वह यहां पर रेइनफॉल अच्छी करती है तो यहां पर वेजिटेशन अपने को ज्यादा मिलती है इसी तरीके से बेव बेंगॉल ब्रांच जो आती है वहां सबसे पहले स्ट्राइ लीजन के अंदर क्या है रावली बिल्कुल हाइट बहुत कमहां डॉन नौक्स में है पैनी प्लीन है यह क्या है पैनी प्लीन डेवीशियन साइकल के बारे में अपन पड़ते हैं कई बार तो टो एरोजन होगो के बिल्कुल छोटी सी रिवेर वो रह गई है हिल्स जबकि यह सदर्न पोर्शन जो है वो ज्यादा हाइट वाला है तभी तो मांट अबू लोकेटेड है सिरोई के अंदर हाइए स्पीड ओके अब जलते हैं अपन क्लासिफिकेशन ओफ फॉरेस्ट के उपर इसके बारे में आपन नेक्स लेक्सर में बात करेंगे कि वीडियो अल्रेड इस वीडियो नेक्स वीडियो आपको एक यह दो दिन के अंदर जरूर मिल जाएगा थैंक यू